हेलो स्टूडेंट्स, इससे पहले video में हमने किया था मित्र को जन्मदिन पर निमंत्रण पत्र। इस video में मैं आपको करवाऊंगी कहानी झूठ का फल, कहानी झूठ का फल, उसकी शिक्षा और भावार्थ। So open your grammar books, page number 60। कहानी है ये झूठ का फल। तो आइए पढ़ते हैं। गोपाल नाम का एक लड़का था। वह पहाड़ी पर एक छोटे से गांव में रहता था। गोपाल रोज सुबह अपनी गांव को लेकर पहाड़ी पर निकल जाता। वह काफ़ी शरारती था। हमेशा कुछ न कुछ झूठ बोलकर गांव वालों को तंग करता था। एक दिन वह पहाड़ी पर अपनी गांव को चराने के लिए ले गया और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ, शेर आ गया, शेर मेरी गांव को खा जाएगा। उसकी आवाज़ सुनकर गांव वाले दौड़े आए। उन्हें देखकर गोपाल ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। ये देखकर गांव वालों को बहुत गुस्सा आया। अगले दिन फिर उसने ऐसा ही किया। गांव वाले फिर नाराज़ होकर चले गए। लेकिन एक दिन सचमुच ही शेर पहाड़ी पर आ गया और वह गोपाल की गांव को खाने लगा। गोपाल बहुत चीखा चिल्लाया, पर कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आया। गांव वालों को लगा कि वह रोज़ की तरह आज भी झूठ ही बोल रहा है। इस तरह शेर उसकी गांव को खा गया और वो देखता ही रह गया। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से क्या सीखते हैं हम लोग? कि हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। झूठ का जो फल है वो हमेशा बुरा होता है। तो आप सबने भी झूठ बिल्कुल नहीं बोलना। तो इसकी जो शिक्षा है वो क्या है? झूठ का फल, शिक्षा और भावार्थ। भावार्थ है हमें हमें कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। शिक्षा है झूठ का जो अंत है वो हमेशा क्या होता है? बुरा होता है। अभी अभी आपने इस कहानी में पढ़ा ना कि अंत क्या होता है, कि उसकी सारी की सारी गांव को कौन खा गया? शेर खा गया। लेकिन गांव वाले उसकी मदद करने नहीं आए। क्यों नहीं आए? क्योंकि वो पहले झूठ बोलकर उनको बुलाता था कि शेर आ गया, शेर आ गया, लेकिन वहाँ पे कोई भी नहीं होता था। तो तीसरी बार जब सच में शेर आ गया तो गांव वालों ने उस पर विश्वास नहीं किया। तो उसका क्या हुआ? उसकी सारी की सारी गांव को कौन खा गया? शेर खा गया। तो ये इसका भावार्थ है और ये इसकी शिक्षा है। इसको आपने अपनी नोटबुक्स पे अच्छी हैंडराइटिंग में नोट करना है और साथ में लर्न करना है। Thank you, have a good day.